नमस्कार मैं हूँ आशी इस्त्री पाठी और आप देख रहे हैं हमारा खासकार करम स्पेशल रिपोर्ट इस्राइल और हिजबुला के बीट जारी लगातार संखर्श मंगलबार की शाम हिजबुला ने आठ मिनट के अंदर नबे रोकेट्स दाग दिये हिजबुला ने लिबनान से उत्तरी इस्राइल में अपर गलीली पश्यमी गलीली और दक्षिरी गोलान हाइट्स के इलाकों पर हमला किया इस्राइल के एर डिफेंस सिस्टम ने कुछ रोकेट्स को इंटरसिप्ट कर भी लिया और माल गिराया जबकि कुछ जमीन पर गिरे जिससे उन इलाकों में आग लग गई बाद में इस्राइली फोर्स ने उस जगह पर हमला किया जहां से हिजबुला रोकेट दाग रहा था उनके रोकेट लाउंचर को भी तबाह कर दिया गया और इस दोरान की जो परिस्टियां थी उसमें बताया जा रहा है कि 90 रोकेट एक साथ दागे गए एर डिफेंस सिस्टम ने कुछ रोकेट को नाकाम जरूर कर दिया लेकिन कुछ जमीन पर आगे रहे और आग लग गई अलाकि बाद में इसराइल की तरफ से जवाबी कार्रवाई में उन इलाकों पर हमला किया गया जहां से रोकेट लाउंच के जा रहे थे और रोकेट लाउंचर को ही द्वस्त कर दिया गया ये उत्तरी इसराइल में हमला किये जाने के बाद ये तस्वीरे हैं जहां पर कि रॉकेट लाउंचर को ही इसराइल ने तबाह कर दिया और इस हमले के दौरान के कुछ वीडियो भी सामने आई है मुलाकातों के बीच हिजबला ने इसराइल पर अंधा दुन्द रॉकेट धमा के शुरू कर दिये इसराइल के किरियाद श्रमोना गैलिली और हाइफा में हिजबला ने भीशन तबाही मचाई नेतन नयाहू के लिए लिबनान की लड़ाई बहुत मुश्किल होने जा रही है इनसानों की यहां कोई बिसाथ नहीं है यहां कदम कदम पर मौत है आस्मान से बरस्ती मौत इसलाइल और लेपनान के बहुत करीब हूँ और आप देखेए लोरो पहिस्वत आपको साफ दिखाई देरा है मिसाइल अटेक हुआ है यह देखें साफ साफ मिसाइल अटेक हुआ है हिजबुल्ला सिर्फ युद में मार नहीं का रहा है इसराइल को मार भी रहा है कब्यत से मार रहा है मार इतनी बहानक है कि उसका ट्वेलर न्यूज एटीन इंडिया रिपोर्टर अरुन सिंग और वीडियो जर्नलिस्ट राकेश नेगी ने कैमरे में कैप्चर की है ये शोर सुनिये राकेट की रफ्तार देखिए पिर धमाके का असर खुद बबुद समझ सकेंगे कलेजा थर्रा देने वाले दृष्यब इसराइल में दिख रहे हैं कई सारे देखिए प्रोजेक्टाइल हैं पर आपको दिखाई दे रहे हम लोग हम लोग को भी यहां कई छुपना पड़ेगा देखिए एक साथ कई सारे राकेट इस बुल्ला ने यहां पर दागे है इस बुल्ला के हमले को नई धार मिली है इरान भी अब खुल कर इसराइल को देहलाने जा रहा है वजए इरान को अब एक ओडर पर मिलेगा हर हत्यार खामनेई की डिमांड पर रातो रात मिलेगी हाइपरसॉनिक मिसाइल कुछ स्पोर्स जब चाहे उसे मिल जाएगा सूपरसॉनिक आस्मानी लड़ा का इरान को ड्यूकलियर थ्रेट हुआ तो आटम बम कभी हो जाएगा जुबार इसराइल हो या अमेरिका इरान को अब किसी से नहीं डर इरान कभी भी इसराइल से नहीं डरा इरान ने हर वार इसराइल के हमले का जबाब दिया इरान ने बम के बदले मिसाइल से दहलाया लेकिन अमेरिका के वार जोन में आने के बाद से इरान की जमीन किसक गई थी इरान को सूपर पावर के जंगी बेड़े डरा रहे थे इरान को नुकलियर बमों से लोड़ेट फाइटर जेट से बचने का कोई रास्ता ही नहीं मिल रहा था मगर अब तेहरान में टेंशन जैसी कोई बात नहीं सुपरीम लीडर अली खाम नहीं भी बेफिक्र है वजह है मौसको से हुआ एक एलान इरान को रूस से क्या-क्या गैरंटी मिली है डीटेल वाइट हाउस तक महुँच गई है जिसके चलते करीब एक हफते से नेतन याहू से बातचीत नहीं कर रहे प्रेजिडेंट जो बाइडन ने फटाफट मीटिंग फाइनल कर लिए यानि दो होट लाइन एक्टिव है 24-7 तेहरान और मॉस्को की होट लाइन पर इसराइल के हमले से निपटने का प्लान बन चुपा है वही रूज के वार जोन में एंट्री के बाद प्रेजिडेंट बाइडन और नेतन याहू नई रणनीती बना रहे है लीडर्स की वार प्लानिंग से अलग यूद के मैदान में खून खरावे की लिमिट क्रॉस होती जा रही है इसराइल के रॉकेट धमाके हाइफा में हाहाकार मचा रहे है जैसे बेरूट जल रहा है ठीक वैसे ही दृष्षे इसराइल में दिखने लगे है लेकिन इसराइल के बारूदी प्रहार को जेलने की हम्मत अब हिजबुल्ला में बची नहीं हिजबुल्ला सीस फायर सीस फायर की दहार लगा रहा है मगर इसराइल का मकसद साफ है हिजबुल्ला हमास पूती के साथ इन सब के अगोशी ताका इरान की तबाही जब कि यूद में इसराइल को भी भारी कीमत चुकानी पड़ रही है इजबुला लडा के इसराइल को घर में घुस कर दहलाने लगे है यह हाइफा सिटी का हाल है इजबुला आर्मी ने हाइफा में रॉकेट धमाके की जड़ी लगा रखी है मैं आपको लेके चलता हूँ उस कमरे के अंदर जिसकी छट पर यह रॉकेट गिरा था और उसके बाद से यह देखिए पूरा जो छट है वो भरभरा के नीचे गिर गया इस वक्त भी जो टुकडे हैं जो उपर वो आपको दिखाई दे रहे होंगे आपको दिखाई दे रही है और जो गिट्टी जिससे ढलान की जाती है याई जिससे छत बनाया जाता है वो भी आपको दिखाई दे रहे ही कितना तगड़ा यह हमला था कि पूरी 6 इंच की जो छत है और वो भी गिट्टी की छत है, वो भरभरा के गिर गई नहीं घाड़ी यूत में अचानक सब कुछ मदल सा गया है शान्ती की पहल पूरी तरहां से किनारे रख कर इरान और उसके समर्थक फाइटर ग्रूप इसराइल पर तूट पड़े हैं कारण है इरान को मिला मोस्ट पावफुल लीडर का बैक अप दुनिया बर के अखबारों ने प्रेजिडिन्ट पुतिन की तुर्कमेनिस्तान में एक मीटिंग की खबर को छापा है मीटिंग का बहाना तुर्कमेन कवी की स्मृति में आयूजित एक समारों को बनाया गया है पुतिन पेजिश्कियान अमेरिका के खिलाफ मजबूत फ्रंट तैयार करने को लेकर वार प्लैन तैयार करेंगे दूसरी तरफ पुतिन के इसराइल के पिएम बेनियमिन नेतनियाहू से हाल फिलहाल मुलाकात की अभी कोई योजड़ना नहीं पुतिन से मीटिंग फाइनल होने के बाद से एरान के होसले बुलंद है इरान के राज़्ट पती अब कुलम कुला वार क्राइम के लिए इसराइल के साथ अमेरिका को खोस्टने लगे है अरुम्त वह्षी रो अरुम्त वह्षी रो अरुपा व अमरीका व ये दादमाई के दम सुख बश्र मीज़ने अज़ इस दफाह मे कनन हीच चार्चूब इनसानी रो मुराहत नमे कनन जन औ बच्च औ पीर औ जवान रो राहत बंबारान मे कनन इरान और रूस के जॉइंट मिशन की खबर वाइट हाउस जैसे ही पहुँची प्रेजिड़न जो बाइडन आक्शन में आ गए इसराइल मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया है कि बाइडन ने नेतन्याहू से फोन कॉल पर लंबी चर्चा की है इस बाचीत में ठाड़ी युद में आए बड़े ट्विस्ट पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया है अमेरिका फिलहाल इरान पर हमले से नेतन्याहू को बचने पर जोर दे रहा है जबकि नेतन्याहू हर हाल में इरान को 200 मिसाइल का जवाब देने पर अड़े है लेकिन इसराइल ने हमला किया तो प्रेजिडन्ट पुतिन इरान की हर तरहां से मदद के लिए मजबूर हो जाएंगे क्योंकि इरान ने रूस युक्रेन युद में पुतिन को सबसे ज्यादा मदद पहुँचाई है पश्यमी मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जाता है कि इरान ने युक्रेन के साथ युद में उल्जे रूस को कमदूरी की बलिस्टिक मिसाइले भेजी थी इरान से फते 1-1-0, फते 3-6-0 और जुल्फिकार सिस्टम मॉस्कोर डिलिवर किया गया था इरान ने रूस को बड़ी संख्या में शाहिद 1-3-6 जोन के आपूर्ती भी की है अब युद्ध संकट इरान पर मंडराया है तो पुतिन अहसान चुपाने से पीछे नहीं हटने वाले पुतिन युकरेन मॉडल कितना इसराइल को देलाने का वार प्लैन तो इरान को देंगे ही साथ युन हत्यारों से भी मदद पहुचा सकते हैं जिनकी कार्ट दुनिया में किसी के पास नहीं है इरान और रूस की दुश्मनी अमेरिका से हैं इसलिए भी पुतिन युकरेन युद का हिसाब खाड़ी में सूपर पावर से पूरा कर सकते हैं ऐसे में जो बारूदी घमासान हमास ने शुरू किया था जिसे इसराइल ने बारूद की बेहसाब डोज दे कर बरबाद कर दिया हमास को बचाने हिसमुला आया तो इसराइल ने दोनों दुश्मनों को बेदम कर डाला फिर हूती लड़ाकों ने इसराइल को दहलाने की कोशिश की तो से अमेरिका ने जम कर पीटा आखिर में युद्ध में मोर्चा इरान ने समाला इरान ने इसराइल को 200 रॉकेट की पहली किश्ट भेजी जवाब अब इसराइल को देना है इसी पलटवार के इंतिजान ने कई मुलकों की दुक दुकी बड़ा रखी है लेकिन अब तक सुप्रीम लीडर एली खामनेई और बेनियमिन नेतन याहू की लीडरशिप में लड़ी जा रही लड़ाई नए किर्दारों से विद्वनसक और विनाशकारी रुख अक्तियार कर चुकी है तेहरान से मॉस्को तेलवीव से वाशिंटन डी सी की हाट लाइन आक्टिव है खाड़ी के वार जोन में बहुत बड़े युद का सायरन सुनाई देने लगा है जहां अमेरिका और रूस की सीधी टककर भी हो सकती है इरान का एक कमांडर इस वक्त लापता है दावा ये किया जा रहा है कि इस कमांडर की मौत तब ही हो गई थी जब हिजबुल्ला चीफ हसन नसरला पर बॉम्स किराए गए थे लेकिन अब इरान से आए एक बयान से ये लग रहा है कि ये कमांडर मिसाइल कंट्रूल रूम में बैठकर किसी भी वक्त अगले हमले का बटन दबा सकता है एक अक्तूबर तो ट्रेलर था एरान पूरी पिक्चर किस तारीक को दिखाएगा इसका फैसला जनरल स्माइल कानी पर छोड़ दिया गया है स्माइल कानी यानि एरान के कुफ्ट स्पोर्स का वो कमांडर जिसके मारे जाने की खबर वाइरल है इसमाइल कानी यानि एरान का वो कमांडर जिसने जनरल कासिम सुलिमानी की जगा ली है इसमाइल कानी यानि एरान का वो जनरल जो अगर जिन्दा है तो कोई शक नहीं कि उसकी उंगली इस वक्त मिसाइल के बटन पर है चार अक्तूबर को तहरान में जुम्हे की नमाज पढ़ाकर एरान के सुप्रीम कमांडर अली खामिने नहीं नहीं बताया था कि इसराइल की उल्टी गिंती शुरू हो गई है लेकिन इस दोरान ना तो कुद्स फोर्स के कमांडर जनरल कानी को देखा गया और ना ही इसके बाद कोई खबर आई जब जनरल इसमाईल कानी को 27 सितंबर के बाद से नहीं देखा गया तो अफ़ वाहें खबरों में तबदील हो गई वर्ल्ड मीडिया में खबर आने लगी कि कानी गायब है और शक है की नसरलल पर जब इसराइल की स्ट्राइक हुई तब जनरल इसमाईल कानी महाँ पर माजूद थे इन खबरों एरान में भी हलकम मचा दिया और पर आई ये सफाई तहरान में हुई कान्फरेंस में जनरल कानी को आना था लेकिन पर वहा के होस्ट ने ये जवाब दिया जनरल कानी को इसराइल का बहुत बड़ा डर कहा जाएगा क्योंकि एरान की कुद्स फोर्स वो ताकत है जिसके पास विद्शों में आपरेशन करने की जिम्मदारी होती है ये फोर्स एराक से लेकर सीरिया, लिबनान और यमन में भी आक्टिव है और कोई हैरत नहीं होगी अगर इसराइल के अंदर भी खूफिया उपरेशन में कुद्स फोर्स के एजिंट मौजूद हूँ वैसे अभी गेंद इसराइल के पाले में है क्योंकि एक अक्तूबर को इरान के हमले के बाद इसराइल जवाबी अटाक करना चाहता है लेकिन इरान कह चुका है कि इस बार उसका हमला कैई गुना बड़ा होगा और इसराइल को मिटा दिया जाएगा ऐसे में जनरल स्माइल कानी कहा होंगे ये बड़ा सवाल है कुर्द्स फोर्स के डिप्टी कमांडर ने दावा किया है कि इसमाइल कानी को लेकर अफवा फैलाई जा रही है उनका दावा है कि इसमाइल कानी सुरक्षित हैं एक्टिव हैं और फोर्स को कमांड कर रहे हैं इस बात में कोई शक नहीं है कि अगर स्माइल कानी सुरक्षित है और फोर्स को कमांड कर रहे हैं तो इसराइल भी उनकी निगहबानी कर रहा होगा क्या जनरल स्माइल कानी एरान के मिसाल कंट्रोल डूम में बैटे हैं और सुप्रीम लीडर कामनेई से मिले बड़े आर्डर को अंजाम देने जा रहे हैं क्या जनरल स्माइल कानी के टार्गेट पर है इसराइल के च्छे बड़े शहर और ठिकाने अगर ये सच है तो इसराइल पर खत्रा बड़ा है एरान के टार्गेट पर तलवीव है यानि इसराइल की राजधानी और सबसे बड़ा शहर हाइफा यानी इसराइल का सबसे बला पोर्ट और अर्टिक रजदानी, निवतेम जा इसराइल का सबसे बला और कुफी अरबेस है, दिमोना यहा है इसराइल का परमान और रियाक्टर और बाकी शहर अजदोद और अश्किलान अज़ीम सहियोनिस्ती तोसीय मी कनीम कि एरादी जमोरी असलाम आरान रो आज़माईश नकने, अगर हर हमले ये किशवर मा सूरत बगीरे, पासुख मा गदरतमंतान तर व खर गदरततर अज़ गज़श्टा खाहद दिए अलकि जवाब अज़राईल को देना है लेकिन एरान को लेकर इसराईल का खत्रा कम नहीं हुआ है, बलकि बढ़ चुका है ये इसराईल के अखबार हारेट्स की खबर है, इसराईल की 130 सैनिकों ने लड़ने से इंकार कर दिया है ये सैनिक चाहते हैं कि इसराईल की सरकार जल्दी से बंदकों की रिहाई को लेकर डील करे बिंजामिन नेतनियाहू एक बार नहीं कई बार कह चुके हैं कि वो एक साथ साथ फ्रेंट पर युद्धलन रहे है लेकिन एक ऐसा मोर्चा भी है जो नेतनियाहू के लिए मुश्किल का सबब बन सकता है इसराईल की मीडिया में ऐसी खबरें छपी हैं जो नेतनियाहू को परेशान ही नहीं काफी परेशान कर सकती है जब इसराईल का ग्राउंड ऑपरेशन घाजा के बाद लेबनान में भी शुरू हो चुका है तब 130 सैनिकों की ऐसी डिमांड नेतनियाहू के लिए बड़ी मुसीबच शुरू कर सकती है क्या ये इसराईल की सेना में बगावत कही जाएगी लेबनान में मौझूद ये इसराईली सैनिक बहुत ज्यादा दबाव में है क्योंकि लेबनान की मीडिया ने दावा किया है कि हिजबुल्ला ने इसराईल के कम से कम 25 सैनिकों को मार डाला है जबकि सैकडों घायल है यही वज़ा है कि बनेतन याहू ने एक डिविजन फोस यानी कम से कम 10,000 सैनिकों को दक्षणी लिबनान के मोर्चे पर भेज़ दिया है आपरेशन दिन राद जारी है ऐसे में जब 130 सैनिक लड़ने से मना कर रहे है तब इसराइल की सेना के अंदर क्या चल रहा है इसका अंदाजा लगाया जा सकता है वैसे नेतन याहू के खिलाफ पबलिक के प्रदर्शन तो लगातार होते रहे और हजारों की तादाद में लोग इसराइल की सड़कों पर निकल कर नेतन याहू के खिलाफ नारे बाजी करते है हमास के कब्जे में जितने बंदक हैं उनको छुडाने की मांग लगातार हो रही है इसराइल में इस वक्त काफी ज्यादा तना हुए एक तरफ लिबनान की तरफ से हिजबुल्ला रॉकेट और मिसाइल अटेक कर रहा है तो दूसरी तरफ इरान भी लगातार धमकी दे रहा है यमन की तरफ से खुती विद्रोही भी इसराइल पर लगातार हमले कर रहे हैं हमास की तरफ से भी खत्रा बना हुआ है इसराइल के हादेरा में एक सक्स ने छह लोगों को चाकू मार दिया इसराइल ने इसे आतंकवादी घटना माना है हादेरा में इस हमले ने पूरे इसराइल को हिला कर रख दिया है हमलावर भी मारा गया लेकिन एक अक्तूबर को तलवीब में भी ऐसा ही हमला हुआ था जब दो बंदूखधारियों ने इसराइल की राजधानी में गोलियां बरसानी शुरू कर दी थी इस हमले में साथ लोगों की मौत हुई थी जबकि नौ घाल हुए थे ऐसे हमलों और हिजबुला के रॉकेट अटाक के बीच इसराइल पर बड़ा खत्रा एरान की तरफ से है और इसमें सबसे बड़ी भूमी का जनरल इसमाईल कानी की हो सकती है क्योंकि इसमाईल कानी के मारे जाने की खबर को एरान ने खारिच कर दिया है इसलिए क्यास लगाये जा रहे हैं कि किसी बंकर या कंट्रोल लूम में बैठकर जनरल खानी को नए हमले की तैयारी करने के लिए कहा गया है और इस वक्त उनकी उंगली भी उसी बटन पर है जिसे दबा कर एक अक्तूबर को 200 मिसाइल इसराइल पर फायर की गई थी वैसे ये बटन तभी दबेगा जब इसराइल इरान पर जवाबी हमला करेगा और इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल जवाब जरूर देगा और उसके टारगेट पर इरान के कम से कम 25 शहर है इन में परमाणू अड़े भी हैं इन में तेल के ठिकाने भी हैं और इन में तमाम उन कमांडरों के अड़्रेस हैं जो खामनेई के ओडर पर इसराइल को दहलाने के लिए तयार है यही वज़ाए कि जनरल स्माइल कानी को किसी सीक्रेट अड़े या फिर बंकर में भेज दिया गया है ताकि सेकंड स्ट्राइक के लिए इरान तयार रहे